Let's have a candid talk about it. जिस किसी का भी एग्जाम अभी फिफ्थ और सिक्स्थ को है, अब किसी भी तरीके का प्रेशर लेने का कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। एक या दो दिन में आप सिलेबस कंप्लीट नहीं कर सकते हो या फिर आप सारा का सारा रिवाइज भी नहीं कर सकते हो। तो इस टाइम पर सबसे अच्छी चीज़ है कि आप रिलैक्स रहो। आपको पता है आपने कितनी प्रिपरेशन करी है, कितने एफर्ट्स लगाए हैं, वो सारे एफर्ट्स आपके एग्ज़ाम वाले दिन काम आएंगे। एग्ज़ाम वाले दिन आपका माइंडसेट कैसा है वो बहुत मैटर करता है, बिकॉज आपने मॉक्स में कितने भी अच्छे मार्क्स लेकर आए हैं, बट एग्जाम वाले दिन अगर आपका माइंडसेट ठीक नहीं है, किसी भी तरीके से अगर आप परेशान हैं, इन दैट केस वो इफेक्ट करेगा आपके स्कोर पर। तो इसलिए मैं बोलूँगा रिलैक्स रहिए, आप अपनी नींद अच्छी लीजिए। जिस किसी को भी ट्रेवल करना है टाइम से पहले पहुंचिए। ज़्यादा से ज़्यादा आप क्या कर सकते हैं, आप कैलकुलेशंस पर वर्कआउट कर सकते हैं। आपके पास जो भी टाइम है उसमें मल्टीप्लिकेशन, स्क्वायर्स, क्यूब्स, इनको थोड़ा सा आप प्रिपेयर कर सकते हैं। अदरवाइज बाकी और कुछ करने की आपको जरूरत नहीं है। और आई वुड सजेस्ट मॉक्स मत दीजिएगा। मैं अपनी तरफ से अगर सजेशन दूंगा, मॉक्स मत दीजिएगा, बिकॉज इन केस अगर खराब मार्क्स आ जाते हैं तो डिमोटिवेट हो जाओगे बिना किसी बात का, आपका एग्जाम वाले दिन माइंडसेट खराब रहेगा, राइट। तो कोशिश करिए आप मॉक्स नहीं दीजिए। आपने जितने मॉक्स दे दिए हैं वो सफिशिएंट हैं। ज़्यादा से ज़्यादा अगर आपको करना है तो प्रीवियस ईयर के जो आपने ऑलरेडी मॉक्स करे हुए या फिर अगर पजल्स या फिर डीआई देखना है, मैंने वीडियोस पजल की भी और डीआई की दोनों की वीडियोस मैंने यूट्यूब चैनल पर पोस्ट करी हुई है। बहुत ज़्यादा बड़ी भी नहीं है, पजल की ढाई घंटे की है, डीआई की डेढ़ घंटे की है। उसको आप एक बार स्टार्ट करके साथ साथ अगर प्रैक्टिस भी करेंगे ना तो वो भी आपके लिए सफिशिएंट है, ठीक है। तीन से चार घंटे में हो जाएगा अगर करना है तो, ठीक है। बहुत ज़्यादा अगर आपको लग रहा है कि खाली टाइम जा रहा है, इन दैट केस इसको कर सकते हैं। अदरवाइज मैं बोलूँगा अभी रिलैक्स रहिए, अपना जितना आपको करना था वो आप सब एफर्ट्स कर चुके हैं, अब आपको और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। अपने आप को थोड़ा सा रिलैक्स रखिएगा, फ्री रखिएगा, ठीक है। बहुत ज़्यादा प्रेशर लेने की ज़रूरत नहीं है। कुछ स्टूडेंट मुझसे बोल रहे थे कि सर मैं भीड़ देखकर घबरा जाता हूँ या फिर एग्ज़ाम पास आ रहा है इसलिए मुझे थोड़ा सा प्रेशर लग रहा है। इट्स ओके, ह्यूमन नेचर है, ये चीज़ होगी। इट्स जस्ट दैट ये आप पर हावी ना हो। ह्यूमन नेचर है, ये सारे प्रेशर्स और सिचुएशंस को देखकर घबराना ये सब होगा, बट इट्स जस्ट दैट आपको वर्कआउट करना है कि ये सब किसी तरीके से आपके माइंडसेट को डिस्टर्ब ना करे। So all the best for your exam. आप किसी भी तरीके की प्रेशर लेने की ज़रूरत नहीं है। जो आपने करा है आपको सब पता है, बस अच्छे से करिए।